हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल Investment Yogi पर। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और उसके बाद नोटिफिकेशन में ऑल का बटन जरूर दबाइए ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कुछ ऐसे स्टॉक की जो कि रेलवे के ऊपर आधारित है। रेल जो आपके यहाँ इंडिया में जो चलते हैं उनके ऊपर आधारित ये पूरी तरह से जो, जो स्टॉक्स हैं वो उसमें से ज्यादातर स्टॉक्स जो है आपको भारत सरकार के रेलवे मिनिस्ट्री की दिखाई देगी। इस कड़ी में जो सबसे पहला नाम है वो है I R F C. I R F C का काम ये होता है फ्रेंड्स कि रेलवे को जो भी पैसे चाहिए होते हैं, जो भी फंड्स की जरूरत होती है, ये कैपिटल मार्केट से उसको उठाते हैं और उसके बाद ये उसको रेलवे को प्रोवाइड करते हैं। तो ये जो कंपनी है जब से भी इस ये लिस्ट हुई है I P O में, जब से भी आई हुई है तभी से ये माइनस चल रही है। इंटरेस्टिंग चीज आप ये देखिए, एक फायदा कमाने वाली कंपनी माइनस में चल रही है। आप इसका मैक्सिमम चार्ट देखिए तो ये करीब छब्बीस रुपए से कंपनी ये लिस्ट हुई है। छब्बीस रुपए के बाद इसने छब्बीस रुपए कभी नहीं देखा और उसके बाद ये लोएस्ट इक्कीस रुपए और इनफैक्ट उन्नीस रुपए उन्नीस रुपए अस्सी पैसे तक गई। यानी बहुत ज्यादा ये वो नहीं है कि बहुत नीचे भी चली जा रही है, आपके पैसे को डुबा भी नहीं रही है। एक महीने की बात करेंगे तो आपको ये दो रुपए दो परसेंट का रिटर्न दे रही है और नेगेटिव रिटर्न, और छह महीने में वही है जहां पर थी। और वाई टी डी अगर इस साल का देखिए तो वो सेवन परसेंट है। एक साल की बात करें तो ग्यारह परसेंट है, पांच साल का तो अभी नहीं है, यह रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है तो वही है पांच साल और वही है आपका मैक्सिमम चार्ट। तो कहने का मतलब क्या है, अब इसके फंडामेंटल्स की बात अगर कुछ कर दी जाए तो पी ई आप देख सकते हैं कि वो केवल साढ़े चार है। तो फ्रेंड्स, अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात की जाए तो सत्ताईस हजार करोड़ की ये कंपनी है। वहीं दूसरी ओर अगर पी ई की बात की जाए तो केवल चार पॉइंट चार पाँच और डिविडेंड यील्ड डिविडेंड यील्ड आप देखिए अगर शेयर प्राइस कम है तो डिविडेंड यील्ड ज्यादा होता है, तो सेवन परसेंट के आसपास आपको इसमें डिविडेंड यील्ड मिल जाती है। तो कंपनी जो है एक अच्छी कंपनी है और भारत सरकार की कंपनी है। कंपनी जो गवर्नमेंट की होती है उसकी मार्केट जो है उतनी वैल्यू नहीं देता है, लेकिन जब ये स्टॉक्स चलते हैं तो अच्छा रिटर्न देने का एक इनके अंदर कैपेसिटी होता है। फ्रेंड्स, इस प्रोसेस में एक और कंपनी है रेल विकास निगम लिमिटेड, जिसको कि हम बोलते हैं R V N L. R V N L जो है इस समय तैंतीस रुपए सत्तर पैसे पर चल रहा है। R V N L भी भारत सरकार की कंपनी है जिसका काम होता है रेलवे के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना। रेलवे के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने वाली कंपनी है। आप इसका मार्केट कैप देखिए सात हजार करोड़ रुपए का है और P E ratio just five point six two. ये इसका रेंज है चौवालीस रुपए अस्सी पैसे और उनतीस रुपए, इस समय तैंतीस रुपए चल रहा है। फ्रेंड्स, अगर इसके मैक्सिमम चार्ट की बात की जाए तो इसने सत्तर परसेंट का रिटर्न दिया हुआ है और ये लिस्ट हुई है दो हज़ार उन्नीस अप्रैल में और पांच साल वही होगा।
और इसके अलावा अगर लास्ट एक साल के रिटर्न की बात की जाए तो वो बारह परसेंट है। इसके एक साल के रिटर्न की बात की जाए तो वो बारह परसेंट है। इस समय वाई टी डी जो है वो नेगेटिव में है। छह महीने का रिटर्न जो है वो भी स्टेबल है, वहीं पर छह महीना पहले जहां पे शेयर था वहीं पर अब भी है। एक महीने के रिटर्न की बात की जाए तो दो परसेंट का रिटर्न है। तो ये शेयर्स भी उतना वोलेटाइल नहीं है। आप देखिए five point six four six two percent का पी ई है और डिविडेंड यील्ड भी है साढ़े पांच परसेंट। तो ये शेयर भी रेल विकास निगम लिमिटेड, ये भी एक फंडामेंटली अच्छी कंपनी है। मार्केट अब उस हिसाब से इन कंपनियों को वैल्यू नहीं दे रहा है, फिलहाल नहीं दे रहा है, सोए हुए स्टॉक्स हैं ये सब। फ्रेंड्स, अगली कंपनी है Ircon International. Ircon International turnkey projects में काम करती है। ये भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करती है, लाइन बनाने का काम और बिल्डिंग, ब्रिजेस, ये सारी चीज बनाने का काम करती है। Thirty nine point four zero chart देखिए, चार्ट पैटर्न उतना अच्छा आपको एक दिन का लगेगा नहीं। अब अगर इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात की अब अगर इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात की जाए तो तीन हजार करोड़, तीन हजार सात सौ करोड़ और पीई रेशियो इसका भी वही है फाइव पॉइंट सेवन टू और dividend yield six point three six. Range जो था एक साल का वो है तिरपन रुपए और चौंतीस रुपए। तो थोड़ा सा ये वोलेटाइल आपको यहाँ दिख रहा है। इरकॉन इरकॉन में थोड़ा सा यहाँ पर मूवमेंट दिखाई दे रहा है। फ्रेंड्स, मैक्सिमम चार्ट की बात की जाए तो जब से लिस्ट हुई है अपने शेयर होल्डर्स को नेगेटिव रिटर्न इसने दिया है दो हज़ार अठारह से, तो ये एक मैटर ऑफ कंसर्न है। लेकिन अगर डिविडेंड यील्ड की बात की जाए तो डिविडेंड तो मिलता ही रहा है, तो यहाँ कैपिटल एप्रिसिएशन नहीं हुआ लेकिन डिविडेंड मिला है लोगों को। पांच साल का रिटर्न भी वही है। आप एक साल के रिटर्न की बात करेंगे तो यहाँ पे बारह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न हुआ है। वाई टी डी में तेरह परसेंट और छह महीने में भी negative return two point seven two, यानी जहां पर वो छह महीने पहले स्टॉक था वहीं पर स्टॉक वो अभी भी है। इनफैक्ट छह महीने पहले तिरालीस रुपए और उसके बाद में इसने नीचे का एक कट लगाया था अठारह परसेंट का और वो कट था छत्तीस रुपए और उसके बाद अभी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट है। एक महीने का रिटर्न नेगेटिव है, पांच दिन का भी थोड़ा सा वही है जो कि वो पहले था। तो ये जो कंपनी है ये भी भारत सरकार की ही कंपनी है, ये आप देख सकते हैं railway construction limited under the ownership of Indian और रेलवे, यानी कि इसमें मेजॉरिटी स्टेक भारत सरकार का ही है। फ्रेंड्स, अगली जो कंपनी मैं इंट्रोड्यूस करा रहा हूं आपसे वो है रेलटेल कॉर्पोरेशन लिमिटेड। एक सौ तीन रुपए का बाजार भाव चल रहा है। इसका काम ये होता है कि ये ब्रॉडबैंड वगैरह की जो सर्विसेज होती है, वी पी एन सर्विसेज होती है रेलवे में, उसको ये डेवलप करती है। तो ये I T based company हो गई और इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन तीन हजार तीन सौ तीस करोड़ रुपए। पी इसका थोड़ा सा अच्छा आप देख रहे हैं पंद्रह दशमलव पांच तीन और उस हिसाब से डिविडेंड यील्ड यहाँ पे वन पॉइंट टू फाइव है।
थोड़ा महंगा स्टॉक है तो डिविडेंड यील्ड आपका घट गया। आप इसके रिटर्न की बात करें तो अगर रिटर्न की बात करें तो मैक्सिमम जो रिटर्न इस कंपनी ने दिया है, इसने भी I P O के बाद अपने निवेशकों को निराश ही किया है। पच्चीस फर, छब्बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को ये लिस्ट हुई कंपनी, अभी तक अपने निवेशकों को चौदह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दी है। पांच साल भी वही रहेगा, एक साल में इसने कुछ नहीं दिया, अट्ठारह परसेंट वेल्थ जो है वो यहां पर चली गई। वाई टी डी के आधार पर ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत वेल्थ यहां से गायब हो गई। छह महीने के रिटर्न की बात की जाए तो बीस परसेंट का रिटर्न है और अगर बात करें एक महीने के रिटर्न की तो वो कहीं भी नहीं है। तो आप इस स्टॉक का अगर रेंज देखेंगे तो वो आपको चौरासी और एक सौ इकतालीस दिखेगा। तो थोड़ा सा वोलेटाइल स्टॉक है और अभी ये चौरासी रुपए से रिबाउंड होकर के एक सौ तीन रुपए आया है। रेलटेल कॉर्पोरेशन ये भी एक ऐसी कंपनी है जो कि आपको लॉन्ग टर्म में डिविडेंड के साथ साथ कैपिटल एप्रिसिएशन मिल जाए तो ये अच्छी बात है। डिविडेंड गवर्नमेंट की कंपनियां देती ही रहती हैं, तो आपको इनको भी अपने एक वॉच लिस्ट में जरूर रखना चाहिए इन कंपनियों को। रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी एक और कंपनी है friends, Texmaco infrastructure and holding limited. इस समय बाजार भाव है इकसठ रुपए अस्सी पैसा। अब ये कंपनी जो है वैगन बनाने में जो पहिए वगैरह लगते हैं उसमें ये काम करती है। वैगन से रिलेटेड जो इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, जो इक्विपमेंट्स होते हैं, उसको ये बनाने का काम करती है। ये कंपनी जो अभी वैगन नए लगेंगे या मेट्रो के जो वैगन लगने वाले होते हैं उसमें जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो इसको अगर ऑर्डर मिल जाते हैं तो इसमें इसको अच्छी एडवांटेज हो सकती है। आप मार्केट कैपिटलाइजेशन देखेंगे सात सौ सत्तासी करोड़ मात्र, डिविडेंड यील्ड भी है point one two percent, fifty two week high low बयासी और बावन रुपए पैंतीस पैसे। वहां से ये रीबाउंड होना इसने शुरू किया है। कुछ मीडिया कवरेज भी इस कंपनी को मिलना अब शुरू हुआ है। तो फ्रेंड्स अगर मैक्सिमम चार्ट की बात करेंगे तो ये तीन सौ तिरालीस परसेंट का रिटर्न देने में सफल हो गई है। इनफैक्ट उस स्थिति में जबकि ये इतना ज्यादा एक सौ चौरासी वगैरह के रेंज में दो हज़ार आठ में जाते उसके बाद भी इसने अच्छा रिटर्न अपने निवेशकों को दिया हुआ है। पांच साल के रिटर्न की बात करेंगे तो वो अट्ठारह परसेंट है, ज्यादा नहीं है, मतलब कुछ भी नहीं है। एक साल के रिटर्न की बात करेंगे तो वो भी कुछ भी नहीं है, यानी कि three point six nine percent. Y T D में ये नेगेटिव है आठ परसेंट, छह महीने में ये पॉजिटिव है पांच परसेंट और एक महीने की बात करेंगे तो ये नेगेटिव रिटर्न है। और अब ये थोड़ा सा लाइमलाइट में खबरों की वजह से आ रही है, डिविडेंड भी थोड़ा थोड़ा ये दे ही देती है। तो फ्रेंड्स ये जो स्टॉक्स मैंने आपको बताए ये रेलवे के बेस्ड स्टॉक्स हैं, रेलवे सेक्टर जो है उससे बेस्ड स्टॉक है। अब आपको करना यह है कि इन कंपनियों को अपनी वॉच लिस्ट में आप जरूर रखें, आप इनके परफॉर्मेंस को ध्यान रखें कि इनका परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर और साथ में ईयर ऑन ईयर। उसके आधार पे आप इन कंपनियों को अपने वॉच लिस्ट में रखें, उन्हें देखें कि किस तरह से इनका प्राइस मूवमेंट हो रहा है और उसके आधार पे आप इन्हें अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं। पोर्टफोलियो में जगह देने का मतलब ये है कि आप क्वालिटी कंपनियों को ही ध्यान में रखें। ज्यादातर स्टॉक्स मैंने जो बताए वो पचास रुपए के कुछ नीचे हैं, कुछ उसके ऊपर हैं, तो आप सस्ता ना देखें कि कोई स्टॉक सस्ता है, पचास रुपए के नीचे है तो उसको हम ले लें, या कोई भारत सरकार की कंपनी है तो वो कहीं जाने वाली नहीं है। भारत सरकार की बहुत सारी कंपनियां होती हैं जो कि नुकसान में चल रही होती है, तो आपको वहां पे फोकस नहीं करना। पचास रुपए का ही स्टॉक हो या सौ रुपए का स्टॉक हो, जो भी स्टॉक हो, क्वालिटी स्टॉक हो, फंडामेंटली जो है मजबूत स्टॉक हो। इस वीडियो में फ्रेंड्स मैंने केवल रिटर्न की एनालिसिस की है। तो अगर फ्रेंड्स इन कंपनियों पर अगर आप डिटेल फंडामेंटल एनालिसिस चाहते हैं तो कमेंट जरूर करें, तो मैं एक एक कंपनी पर अपना एक डिटेल फंडामेंटल एनालिसिस आपको कर कर के वीडियो बना दूंगा, चाहे वो इरकॉन की बात की जाए, चाहे वो I R F C की बात की जाए या फिर रेलटेल की बात की जाए, तो सब पर एक फंडामेंटल एनालिसिस मैं कर सकता हूं अगर आप कमेंट करें तो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much friends. I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much friends.